हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका K B electrical maintenance YouTube channel पर। दोस्तों आज जो हम आपके लिए वीडियो लेके आए हैं उसमें हम आपको बताने वाले हैं कि जो मेन स्विच होता है, जो मेन fuse switch होता है, उसको किस प्रकार लगाया जाता है। जैसे हमें किसी जगह मेन स्विच लगाना है तो हमें उसको कैसे लगाना होगा और उसके जो कनेक्शन हैं वो किस प्रकार होते हैं। तो इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं कि जो मेन स्विच है वो कैसे लगाया जाता है। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो हमारे channel K B electrical maintenance को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हम कोई वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए। और जो भी दोस्त सोलर प्लांट से रिलेटेड वीडियो चाहते हैं तो वो भी हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं, क्योंकि हम इलेक्ट्रिकल मेंटेनेंस और जो सोलर प्लांट मेंटेनेंस होता है उससे रिलेटेड वीडियो लाते हैं जो आपके लिए बहुत काम आ सकती है। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं।
देखिए दोस्तों, ये पुराना वाला बत्तीस एम्पियर का मेन स्विच है, मेन fuse switch है, और इसकी जगह हमें तिरसठ एम्पियर का मेन स्विच लगाना है, क्योंकि यहाँ पर हमारा जो लोड है वो अभी बढ़ गया है। तो देखिए ये है जो हमारा नया वाला तिरसठ एम्पियर का मेन स्विच है, तो इसी को हमें उसकी जगह लगाना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम उस वाले जो मेन स्विच है उसके कनेक्शन को निकाल के हम इसको निकाल लेंगे। तो हमने कनेक्शन को इसको निकाल लिया है। कनेक्शन निकालते समय सप्लाई को ऑफ कर लें, क्योंकि आपस में तार शॉर्ट हो सकते हैं, क्योंकि ये थ्री फेज सप्लाई है यहाँ पर। तो हमने सप्लाई को बंद कर लिया है और इसको वायर को निकाल लेंगे यहाँ से।
वायर निकालने के बाद हम उन वायर में टेप कर देंगे और हम जो सप्लाई है उसको ऑन कर देंगे, क्योंकि यहाँ पर हम ज़्यादा टाइम तक सप्लाई को ऑफ नहीं कर सकते। तो हमने जो सप्लाई को ऑन कर लिया है, टेप कर दिया है इस पर। तो चलिए अब इस बोर्ड को खोल लेते हैं जल्दी से। बोर्ड जो है वो हमारा बहुत पुराने टाइप का लगा हुआ है। तो देखिए यहाँ पर जो पहले जैसे लगाया जाता था उस प्रकार से लगाया हुआ है। तो अब हमें क्या करना है, इस बोर्ड को नाप लेना है और मार्किंग करके हम ड्रिल मशीन से होल करेंगे और एंकर फास्टनर से इस बोर्ड को वहाँ पर कस देंगे। तो हम पहले इसको दिखाते हैं। ये जो फ्यूज़ स्विच है, देखिए इसमें तीन फ्यूज़ लगे हुए हैं हमारे तीनों फेज़ के, और ये साइड में जो है हमारा न्यूट्रल पॉइंट है। तो यहाँ पर हमारा जो न्यूट्रल कनेक्ट होता है, जो अंदर की साइड स्क्रू दिखाई दे रहे हैं। तो नीचे की साइड हमारा इनपुट सप्लाई होती है और ऊपर की साइड जो है हमारी आउटपुट सप्लाई निकलती है। तो ये जो स्विच है जब ऑफ कंडीशन में रहता है तो ये देखिए ये ग्रुप दिखाई दे रहे हैं, इसमें ये जो पत्ती लगी रहती है तो वो पत्ती ऑफ टाइम में बाहर आ जाती है। देखिए इस प्रकार दोनों साइड पत्ती जो है वो बाहर आ जाती हैं और फिर जैसे हम इसको ऑन कर देते हैं तो दोनों साइड की पत्ती जो है इसके अंदर फंस जाती हैं, तो सप्लाई जो है हमारी आउटपुट में सप्लाई मिलने लगती है। और कोई भी हमारा फ्यूज़ ख़राब हो जाता है किसी कारण से तो वो सप्लाई निकालना बंद कर देता है। और जो हमारा मेन स्विच है वो ऑन करने का एक कारण है, जो स्टेप है ये हमारी ये पत्ती दिखाई दे रही है, जब ये हमारी अंदर की साइड दबेगी तभी जो हमारा हैंडल से वो है ऑन होगा fuse switch. तो इसके लिए क्या है, जो इसका कवर होता है उसमें एक पत्ती लगाई जाती है। तो ये जो पत्ती है जैसे ही इसको कवर को ऑफ करते हैं, बंद करते हैं, तो इस पत्ती से जो वो वाली पत्ती है वो
अंदर की साइड प्रेस हो जाती है, जिससे हमारा जो फ्यूज़ स्विच है वो ऑन ऑफ होने लगता है। तो अब हम आपको बताते हैं कि इसके जो कनेक्शन हैं वो किस प्रकार किए जाते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना होता है, ये नट लगा हुआ होता है एक, तो ये नट खोल लेंगे तो इससे जो हमारा फ्यूज़ है वो सारा ग्रिप जो है वो बाहर निकल आएंगी हमारी। तो इसको हमें पहले बाहर निकालना होगा क्योंकि हमें इसके कनेक्शन करने हैं, तो इसको बाहर निकालना होगा। उसके बाद ये देखिए, ये जो कवर लगे हुए हैं इसको भी हमें बाहर निकालना होगा। तो ये सारे स्क्रू हम खोल लेंगे। तो स्क्रू खोलने के बाद इस कवर को भी हम निकाल लेंगे। तो देखिए इस प्रकार ये जो कवर है वो हमें इसके निकालना होगा। तो सभी कवर को निकाल लेंगे। तो देखिए हमने सभी कवर को निकाल लिया है। अब हम आपको बताते हैं, ये जो इनपुट साइड है, नीचे की साइड हमें इनपुट सप्लाई देनी होगी एक, और ऊपर की साइड हमारी आउटपुट जाएगी। और ये जो पत्ती लगी हुई है यहाँ पर हमें न्यूट्रल देना होगा, यहाँ से न्यूट्रल आउटपुट ही निकल जाएगा हमारा। तो हमें क्या है, जो हमारी जो केबल है, पहले से केबल आई हुई है वो हमारी छोटी पड़ रही है, जिस जगह हमें पहले फ्यूज स्विच लगा था वहाँ लगाने के लिए। तो हमें क्या करना होगा, इसको थोड़ा अंदर की साइड को ले जाना होगा क्योंकि वहाँ तक हमारी जो केबल है वो अच्छे से आ जाएगी। तो हम इसको पत्ती को थोड़ा काट लेंगे। अब हमें इसकी मार्किंग करनी होगी। तो पहले हम उसको सेट करके देख लेंगे कि हमारी जो केबल है वो हमारी कहाँ तक सही से पहुँच रही है। तो वहाँ पर हम इसको फिक्स कर लेंगे और इसकी मार्किंग कर लेंगे, और मार्किंग करने के बाद इसको ड्रिल करके इसको वहाँ पर फिक्स कर देंगे। तो चलिए पहले मार्किंग कर लेते हैं। तो हम इससे मार्किंग कर लेंगे और जो केबल है वो हमारी फिक्स आ रही है यहाँ पर। तो यहाँ पर हमने मार्किंग कर ली है और हमने यहाँ पर ड्रिल मशीन से होल करके और वहाँ पर एंकर फास्टनर जो होता है उसको लगा के इसको फिक्स कर दिया है। देखिए इस प्रकार हमें इसको फिक्स कर लेना है कि बिल्कुल भी ये हिले डुले ना, इसको अच्छे से टाइट करना है। तो हमने इसको अच्छे से टाइट कर लिया है। तो ये जो खाली स्पेस रह गया है इसको बाद में सही कर दिया जाएगा। तो अभी तो हमें जो अपना काम करना है इलेक्ट्रिकल पर, हम उसको करेंगे। तो सबसे पहले अब हमें इस केबल में ग्लैंड लगाना होगा और ग्लैंड लगाने के बाद हमें इस पट्टी में कनेक्ट करके इसके कनेक्शन करने होंगे। तो पहले नीचे इनपुट आएगी, ऊपर हमारी आउटपुट आएगी और ये जो है न्यूट्रल स्ट्रिप है, यहाँ पर हमारा न्यूट्रल कनेक्ट होगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, अब जो ग्लैंड है केबल में ग्लैंड करेंगे। तो केबल में ग्लैंड करने के लिए जो अभी हमारे आर्मट हैं जो पीछे की साइड मुड़े हुए थे, उन आर्मट को हमें सीधे करके इसको काटना होगा फिक्स, एक से जैसे कोई ऊपर नीचे ना हो, सभी को बराबर काट लेना होगा। और उसके बाद जो हमारा इंसुलेशन है केबल का, इंसुलेशन का इतना काटना होगा जितना हमारा जो ग्लैंड है वो फिक्स आ जाए। तो हम पहले ग्लैंड को नाप लेंगे वहाँ से। तो हमने ग्लैंड को नाप लिया है और उसके बाद हम जो केबल में जो इंसुलेशन लगा होता है उसको निकालेंगे और आर्मेट को वहाँ पर रहने देंगे। इसमें क्या होता है, ग्लैंड में जो आर्मेट होता है वो हमें आर्मेट को मोड़ना पड़ता है, इसी से हमारे जो बॉक्स को अर्थिंग भी मिल जाती है।
तो पहले इंसुलेशन को निकाल लेंगे यहाँ पर और उसके बाद ही हम इसको ग्लैंड को कसेंगे। जो केबल का इंसुलेशन होता है उसको भी हमें फिक्स काटना चाहिए, वो भी कम ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर वो कम ज़्यादा हो जाएगा तो जो हमारा ग्लैंड है वो फिक्स नहीं होगा, लगेगा भी नहीं। तो इसके लिए हमें उसको बिल्कुल ही फिक्स काटना होगा, बिल्कुल भी कम ज़्यादा ना रहे उसमें। तो इसके बाद हमें ग्लैंड को चढ़ाना होगा। तो इसमें सबसे पहले जो नीचे वाला कवर होता है जो फिक्स होता है उसको हमें उसके अंदर डाल लेना चाहिए केबल को। और उसके बाद जो ग्लैंड में जो रबड़ रहती है उस रबड़ को हमें उसके अंदर डाल लेना चाहिए। और उसके बाद जो हमारे वाशर होते हैं उसके अंदर, तो हमें उसको वाशर को भी डालना चाहिए। तो वाशर डालने के बाद, इतना करने के बाद अब हमें जो आर्मट दिखाई दे रहे हैं, हमारे जो आर्मट निकले हुए हैं यहाँ पर, तो हमें क्या है ये आर्मट जो है इसको थोड़ा थोड़ा मोड़ना होगा। जो हमारा वाशर होता है उतना मोड़ना होगा, ज़्यादा नहीं मोड़ सकते, नहीं तो हमारा फिर भी ग्लैंड फिक्स नहीं होगा। इसके लिए हमें नोज प्लायर की सहायता से एक एक आर्मट जो होता है उसको एक एक आर्मट को पकड़ के और मोड़ना होगा। तो इत, इसको इतना मोड़ना होगा कि जो हमारा वाशर है उससे बाहर ना निकले, तो वाशर के अंदर ही अंदर रहे। तो हमें धीरे धीरे करके एक एक वायर को करके मोड़ना होगा। तो देखिए हमने सभी को मोड़ लिया है और इसके बाद जो है ग्लैंड है उसको हम फिक्स करेंगे। तो ग्लैंड को फिक्स करने के लिए हमें इसको चूड़ी रहती है इस पर, तो सभी थ्रेड को हमें उसको चढ़ाना होगा, फिक्स हो जाए जिससे। तो देखिए इस प्रकार इसको चढ़ाना होगा। तो हम इसको चढ़ाने के लिए अच्छे से टाइट कर लेंगे, बिल्कुल भी लूज़ ना रहने दें। तो अभी ये फिक्स नहीं बैठ रहा है, देखिए अब हमने इसको सही से बिठा लिया है। तो अब ये जो थ्रेड है वो सभी को हमने अच्छे से कस लिया है। अब इसके बाद हमें ग्लैंड को फ्यूज़ स्विच में कनेक्ट करना होगा। तो इसके लिए जो फ्यूज़ स्विच में हमारी पत्ती लगी होती है जहाँ पर हमारा ग्लैंड फिक्स होगा, तो उस पत्ती को हमें जो वायर है वायर को उस पत्ती में पहना लेना होगा और उसके बाद जो हमारा ग्लैंड है वो फिक्स करेंगे। तो सबसे पहले अब हम जो पत्ती है उसको बॉक्स में कनेक्ट करेंगे। तो चलिए अब हम पत्ती को बॉक्स में कनेक्ट कर लेते हैं। तो ये जो अभी ढीली है तो इसके लिए हमें अलग से एक पत्ती लगानी होगी इस पर ऊपर जो बासर टाइप की, तो हम उसको बाद में लगाएंगे। तो अभी सबसे पहले हम जो पत्ती है उसको यहाँ पर फिक्स कर लेंगे। जो हमारे स्क्रू लगे हुए थे उस स्क्रू को हमें फिक्स कर लेना होगा। तो इसके बाद जो हमने जो पत्ती है देखिए वहाँ पर ऊपर हमने पत्ती लगाई है क्योंकि ये लूज़ हो रहा था, तो हमने उसको पत्ती को लगा लिया है बासर की सहायता से, और जो हमारा चकनट होता है उससे हमने इसको केबल को कस दिया है। तो हमारे जो केबल है वो फिक्स हो गई है। अब हमें इसके बाद इसके कनेक्शन करने होंगे। तो इसके बाद हमें अब इसके कनेक्शन करने होंगे। तो सबसे पहले हम आर फेस को कनेक्ट करेंगे, फिर वाई फेस को, फिर लास्ट में बी फेस को कनेक्ट करेंगे और उसके बाद न्यूट्रल को कनेक्ट करेंगे। तो सबसे पहले चलिए हम इसको कनेक्शन को कर लेते हैं। और कनेक्शन को करने के बाद हमें इसके जो कवर हैं जो हमने निकाले थे, तो उस कवर को एक एक करके हमें फिक्स करना होगा वहाँ पर। तो चलिए इस कवर को हम फिक्स कर लेते हैं। जो कवर है उसको हमें बिल्कुल सही से लगाना होगा, वो हमारे जो ऊपर नीचे ना हो जाए। तो क्योंकि अगर हमारे जो कवर हैं वो सही से कनेक्ट नहीं होंगे तो जो हमारा फ्यूज़ है वो हमारा फिक्स नहीं बैठेगा पत्ती में, वो अंदर ही नहीं जाएगा। तो इसके लिए हमें इस कवर को बिल्कुल भी अच्छे से फिक्स करना है, जो जैसे लगा था वैसे ही लगाना होगा।
तो देखिए ये जो ऊपर की साइड जो है हमारा कम स्पेस रहता है और नीचे की साइड है वो ज़्यादा स्पेस रहता है इस कवर में। तो इस प्रकार हमें इसको लगाना होगा। अब इसके बाद हमें जो फ्यूज़ है वो लगाना होगा। तो देखिए ये पत्ती है वहाँ पर वहाँ पर ये फिक्स हो जाएगा। तो ये हमारे फ्यूज़ हैं। तो इसको सबसे पहले ये इस साइड है जो पत्ती की साइड, तो वहाँ पर एक छोटा सा ग्रिप होता है, उसको हमें वहाँ पर एक पत्ती निकली होती है उसमें फिक्स हो जाता है। और उसके बाद दूसरी साइड जो है वो हमारा एक नट लग जाता है। तो हम चलिए उसको पहले हम जो पत्ती है उसमें फिक्स कर लेते हैं। और यहाँ पर देखिए ये जो नट लगा होता है तो इसको नट को हम फिक्स कर देंगे। तो इसके बाद जो है वो हमारा फ्यूज़ फिक्स हो गया है। तो देखिए ये इस प्रकार हमारे जो फ्यूज़ हैं वो कनेक्ट होते हैं। तो हमने फ्यूज़ को कनेक्ट कर लिया है। अब अब इसके बाद हम फ्यूज़ स्विच को ऑन ऑफ करके देख लेंगे कि हमारा फ्यूज़ स्विच है वो सही से कनेक्ट हुआ है नहीं हुआ। तो देखिए ये ऑफ हो गया है। हैंडल को जैसे नीचे की साइड करेंगे ऑफ होगा, ऊपर साइड करेंगे तो ऑन होगा। तो ऑन करने के लिए हमें कवर को बंद करना होगा, तभी ये ऑन होगा, नहीं तो ये ऑन नहीं होगा। तो देखिए ये जो पत्ती है वो उस जो अंदर पत्ती लगी होती है उसको प्रेस कर देती है, जिससे हमारा जो है वो ऑन होता है उसको। तो चलिए अब इसके बाद जो हमारे स्क्रू हैं, जो कवर के स्क्रू हैं, उसको कनेक्ट कर लेते हैं। अभी हमने इसके आउटपुट कनेक्शन नहीं किए हैं क्योंकि जिसके लिए ये फ्यूज़ स्विच लगाया गया है वो मशीन अभी यहाँ पर आई नहीं है। तो जब भी ये मशीन आ जाएगी और मशीन जो है अपनी जगह फिक्स हो जाएगी, उसके बाद ही हमें इसके कनेक्शन करने पड़ेंगे। तो जैसे ही मशीन यहाँ पर आ जाएगी और उसके बाद जो मशीन है वो फिक्स हो जाएगी, तब हम आएंगे इसके कनेक्शन आउटपुट कनेक्शन करेंगे। तो अभी हमें इतना ही करना था कि इसको यहाँ पर सप्लाई देनी थी, तो हमने इसको कनेक्ट कर दिया है। तो देखिए यहाँ पर जो है वो मशीन आएगी, यहाँ पर मशीन लगेगी, कोई स्टीम मशीन है वो यहाँ पर लगनी है, वो मशीन लग जाएगी। उसके बाद हमें इसके कनेक्शन करने पड़ेंगे। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो हमारे channel K B electrical maintenance को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हम कोई भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए।